अस्सलामुअलैकुम mothers. Healthy food recipe for four to nine months, ये है हमारी आज की वीडियो का topic. How to start weaning food recipe, healthy food recipe four to nine months baby. इस वीडियो में मैं आपको कुछ ठोस ग़िज़ाएँ और उनकी तरकीब बताऊंगी। How to start weaning वाली हमारी ऑलरेडी वीडियो अपलोड है। फूड पोर्शन आपने कैसे बनाना है ये भी ऑलरेडी हमारी वीडियो मौजूद है। तो काइंडली आप Mother Diary चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए। अगर आपने इन सारी रेसिपीज़ को बनाते हुए देखना है तो वो भी हमारे चैनल पे मौजूद है, तो आप वहाँ से देख सकती हैं। वीडियो को लाइक करें और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में जितनी भी मदर्स हैं उनको हमारी वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में ज़रूर बताइए। सबसे पहले चार माह के बच्चे के लिए ग़िज़ा, केला मैश किया, बिल्कुल मैश करके फेंट के आप उसे खिला सकती हैं। बॉयल्ड राइस यानी चावलों का पानी जो गाढ़ा गाढ़ा होता है, चावल लें उसको बॉयल करें और उसके ऊपर गाढ़ा गाढ़ा जो आ जाता है पानी वो आप पिलाइए, वो बहुत ज़्यादा हेल्दी है बच्चे के लिए। एक फूड को आपने इस पहले एक या दो चम्मच से स्टार्ट करना है। एक फूड को आपने तकरीबन चार या पाँच दिन तक आपने देखना है, खिलाना है। उसके बाद आपने चेक करना है क्या बच्चे को बहुत ज़्यादा मोशन तो नहीं आए, वॉमिटिंग तो नहीं हो रही, कोई बच्चे में किसी किस्म का साइड इफेक्ट तो नहीं है। तो अगर नहीं है तो वो ओके है, उस, उस फूड को कंटिन्यू करें। फोर मंथ के बच्चे को आप सिर्फ बनाना और चावलों का पानी ही खिलाइए। इसके बाद आप सागुदाना की खीर, इसके लिए सागुदाना एक चम्मच, दूध जो है वो डेढ़ छटांग या थ्री औंस ले लीजिए। थ्री औंस आप कैसे ले सकती हैं, जो फीडर है आप बच्चे का, जो बॉटल है जो भी आप पिलाती हैं घर में फीडर होगा, वहाँ पे लिखे होते हैं औंस, आप वहाँ पे उतना डाल के आप बच्चे के लिए एक चम्मच के लिए थ्री औंस काफ़ी है। एक चम्मच सागुदाना लें, उससे काफ़ी देर के लिए भिगो के रख दें और उसके बाद आप उसमें दूध में पका लीजिए। वो पतला पतला सा आप बच्चे को खिलाइए। अब एक सवाल है चीनी, डॉक्टर चीनी को अवॉइड करते हैं और हनी भी स्टार्ट में डॉक्टर देने से अवॉइड करते हैं, लेकिन हमारे जो माशरा है हम में बच्चे को हनी जो है, शहद है, वो बेस्ट ग़िज़ा समझी जाती है और बहुत सारे मदर्स और फैमिली जो है वो शहद को छोटे बच्चे को भी चटा देते हैं, उससे बच्चा ठीक रहता है। तो ये आप पे है कि आप चीनी या शहद यूज़ करना चाहती हैं या नहीं करना चाहती। सागुदाना में आधी प्याली पानी डालकर पका लें, जब नरम हो जाए तो उसमें दूध डाल दीजिए और उसके बाद आप वो पतला पतला बच्चे को खिलाइए। अब एक सवाल ये भी पूछा जाता है कि दूध कौन सा इस्तेमाल करें। दूध आप जो भी घर में इस्तेमाल करती हैं, चार माह के पाँच माह के बाद आप बच्चे को वो दूध जिसमें इलायची डाल के थोड़ा सा काढ़ा या पतला सा जो दूध बना के आप बच्चे को इस्तेमाल करवा सकती हैं सागुदाना के साथ। यहाँ पे भी वही बात, अगर आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग या मोशन नहीं हो रही, यानी कि बच्चे को किसी भी फूड से एलर्जी नहीं है, तो आप उसे कंटिन्यू कर सकती हैं। फूड एलर्जी डिजीज़ है जिसमें किसी बच्चे को स्पेसिफिक किसी चीज़ से एलर्जी होती है। बाज़ बच्चों को गंदम खाने से एलर्जी होती है, बाज़ को अंडे से, ये सबको नहीं होती, कोई चंद एक बच्चे होते हैं। तो इसलिए कोई भी फूड जो आप स्टार्ट करें उसके बाद आप देख लें उसका कोई रिएक्शन तो नहीं, कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं, तो वो अगर आपको बच्चे को सूट कर रहा है ठीक है, तो फिर आप उसे कंटिन्यू कर सकती हैं। उसके बाद सूजी की खीर, सूजी एक चाय का चम्मच, दूध तीन औंस। सूजी को थोड़ा सा भून लीजिए, कोशिश कीजिए कि देसी घी का इस्तेमाल करें। वो जब नरम हो, हो जाए फिरनी की तरह तो फिर उसमें दूध ऐड करें और बच्चे को खिलाइए। चीनी नहीं भी डालेंगी तो आप बच्चे को जो भी टेस्ट स्टार्ट करना चाहें तो बच्चे को क्या पता चीनी क्या होती है, मीठा क्या होता है, जो आप देती हैं, जो आप है, कोशिश कीजिए कि बच्चे को ओरिजिनल टेस्ट इंट्रोड्यूस हो। तो सिर्फ और सिर्फ सूजी और दूध डाल के भी आप बच्चे को खिला सकती हैं। नेक्स्ट है फिरनी, चावल का आटा एक चाय का चम्मच, दूध तीन औंस, एक चम्मच चावल पानी में दो से तीन घंटे तक भिगो दें। जब नरम हो जाए तो पीस लें। पीसे हुए चावल दूध में डालकर गाढ़ा होने तक पकाइए और जब थोड़े से पतला पतला गाढ़ा हो जाए तो आप बच्चे को खिला सकती हैं। इसी तरह आलू की खीर, आलू एक अदद छोटा बॉईल करके छील लें, मैश कर लें। जब अच्छी तरीके से मैश हो जाए तो फिर उसमें आप दूध डाल के या तो आप पका भी सकती हैं या वैसे भी दूध डाल के आप बच्चे को खिला सकती हैं। इसमें भी चीनी या शहद अगर आपकी मर्जी है डालना चाहें तो डाल लीजिए, नहीं डालना चाहें नहीं डाल। केला आप लाजमी एक खिला सकती हैं और केले की खीर भी खिला सकती हैं। केला आधा लें, दूध तीन औंस लें, आधा केला छील कर प्याली में डाल कर चमची के जरिए अच्छी तरह मैश कर लीजिए। फिर इसमें दूध डालें और बच्चे को खिलाइए। अंडे की खीर, अंडे की जर्दी एक अदद, दूध तीन औंस, थोड़े से दूध में अंडे की जर्दी अच्छी तरह फेंट लें, फिर दूध में डालकर पकाइए। फिरनी की तरह बन जाए तो अगर आप चीनी डालना चाहें तो डाल लीजिए, उतार कर बच्चे को खिलाइए। इसके अलावा आप फ्रूट्स एंड वेजिटेबल की प्योरी बना के भी दे सकती हैं। एक छोटी गाजर लें, उसे छीलें, बॉईल करें और उसके बाद उसे मैश कर लें और आप उसे बच्चे को खिला सकती हैं। मिल्क डाल के भी और वैसे भी अगर थोड़ा सा पानी, बॉयल पानी उसमें ऐड करें तो वो पत्ता पत्ता बना के खिला सकती हैं और छः माह के बाद आप बच्चे को वैसे ही बॉयल करके मैश करके खिला सकती हैं। इसी तरह स्वीट पोटैटो बहुत ज़्यादा अहम है। ये सारी चीज़ें हम नौ माह से दो साल के बच्चे की वीडियो में कवर करेंगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। हमारे चैनल Mother Diary को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन प्रेस कर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में बताइए अगर आपका कोई क्वेश्चन है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।